नमस्कार दोस्तों, gold price in India YouTube channel में आपका स्वागत है। राजस्थान की हर महत्वपूर्ण जानकारी एवं सरकार की नई योजनाओं की ताज़ा अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें। राजस्थान में एक जनवरी से पाँच नई योजनाएँ होने जा रही है लागू, मुख्यमंत्री ने किया बड़ा ऐलान। जी हाँ दोस्तों, वृद्धावस्था पेंशन, नगद रुपए किसानों को लेकर बड़ा ऐलान, इसके साथ ही जो है गैस सिलेंडर एवं पेट्रोल डीजल को लेकर भी बड़ी खबर आ रही है। राजस्थान में बिजली बिल को लेकर क्या कुछ फैसला किया गया है, सारी जानकारी आपको देंगे। दोस्तों, आज राजस्थान के मुख्यमंत्री जी की तरफ से बड़ा ऐलान किया गया है। एक जनवरी से राजस्थान में कौन-कौन सी योजना शुरू हो रही है, उन्होंने इसका विस्तार से जानकारी दिया है और ये अपडेट हम आप तक सबसे पहले लेकर आए हैं। इसके लिए दोस्तों आपके गाँव के अंदर जो है कैंप लगाए जाएंगे, वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, तभी आपको इन योजनाओं का फायदा मिलेगा। तो कौन से जिले में कौन सी तारीख को कैंप लगेंगे वो हम आपको बताएंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो के अंदर अपने ज़िले का नाम लिख के हमें कमेंट करिएगा, ताकि दोस्तों हमें पता चल सके कि कौन-कौन से ज़िले से आप हमें देख रहे हैं और आपके ज़िले की आपको जानकारी दी जा सके। वहीं इस वीडियो को आप दोस्तों लाइक जरूर कर दें, आपसे रिक्वेस्ट है, और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहला ऐलान दोस्तों आज अभी अभी किया गया है मुख्यमंत्री जी की तरफ से। एक जनवरी से राजस्थान में चार सौ पचास रुपये में मिलेगा एलपीजी गैस सिलेंडर। जाने किन्हें किन्हें मिलेगा और इसके लिए आपको क्या करना होगा। सबसे पहले गैस सिलेंडर की बात कर लेते हैं, उसके बाद में अन्य योजनाओं के बारे में आपको बताएंगे। राजस्थान सरकार ने राज्य के लोगों को बड़ी खुशखबरी देते हुए गैस सिलेंडर की कीमतों में रियायत देने का ऐलान किया है। अब इसे पूरे राजस्थान में लागू किया जाएगा। महज चार सौ पचास रुपये में एलपीजी सिलेंडर उपलब्ध करवाया जाएगा। जी हां दोस्तों, बेहद ही बड़ी खबर आ रही है। राजस्थान के मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा ने बुधवार को राज्य की महिलाओं को एक जनवरी से चार सौ पचास रुपये में एलपीजी सिलेंडर उपलब्ध कराने की घोषणा कर दी है। भजन लाल शर्मा ने कहा कि सब्सिडी की राशि लाभार्थी महिलाओं और उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों के खाते में भेजी जाएगी। रसोई गैस सिलेंडर सब्सिडी योजना के तहत एक जनवरी से प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को और राजस्थान के अन्य निवासियों को मात्र चार सौ पचास रुपये में गैस सिलेंडर मिलेगा। लेकिन दोस्तों इसके लिए आपको जो है एक रजिस्ट्रेशन कराना होगा। वो क्या करना है चलिए बता देते हैं। योजना के तहत लाभार्थी एक साल में कुल बारह सिलेंडर के हकदार होंगे, यानी आपको जो है एक साल में आप बारह सिलेंडर तक ले सकते हैं चार सौ पचास रुपये के हिसाब से। योजना का लाभ उठाने के लिए लाभार्थी को विकसित भारत संकल्प यात्रा शिविरों में पंजीकरण कराना होगा। यानी दोस्तों आपके गांव के अंदर आपकी जो पंचायत होती है उस पंचायत के अंदर कैंप लगेगा। आपके गांव की अगर एक पंचायत है तो आपकी पंचायत में लगेगा, अगर आपके कुछ कई गांव के मिलाकर एक पंचायत है तो आपको उस पंचायत के अंदर जाना होगा, वहाँ पर एक कैंप लगेगा जिसका नाम है विकसित भारत संकल्प यात्रा शिविर। वहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा।
जी हाँ दोस्तों, मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी सरकार राजस्थान को देश का अग्रणी राज्य बनाने के लिए दृढ़ संकल्प के साथ काम कर रही है। हर निर्णय राज्य और यहाँ के लोगों की प्रगति को ध्यान में रखकर लिया जाएगा। तो दोस्तों, आप जो है वहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन करवा लें और उसके बाद में आपके जो गैस सिलेंडर की जो सब्सिडी है वो आपके बैंक अकाउंट में आना शुरू हो जाएगी। यानी जब आप सिलेंडर लेंगे तो एक बार आपको पूरा पैसा देना पड़ेगा, लेकिन उसके बाद में उसकी जो सब्सिडी होगी वो सीधा आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। तो पहला जो नियम है दोस्तों वो एलपीजी सिलेंडर को लेकर किया गया है और इसका जो फ़ायदा है वो राजस्थान के बीपीएल परिवारों को और उज्ज्वला योजना से जुड़े हुए परिवारों को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ ही भजन लाल शर्मा ने कहा कि सरकार की तरफ से जो है महिलाओं की सुरक्षा और उनका आर्थिक उत्थान सरकार की प्राथमिकता है। राजस्थान के अंदर कई सारे जो नए नियम हैं वो हम लागू करेंगे, उनकी तरफ से ये भी ऐलान किया गया है। इसके साथ ही दोस्तों बेहद ही जो बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है सरकार की तरफ से, वो चिरंजीवी योजना को लेकर आ रही है। दूसरा जो ऐलान है वो एक जनवरी से लागू होने जा रहा है चिरंजीवी योजना को लेकर। आप जैसा कि जानते हैं गहलोत सरकार ने राजस्थान में चिरंजीवी योजना शुरू की थी। अब दोस्तों राजस्थान की जो है नई सरकार चिरंजीवी योजना की जगह पर प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना का जो नया रूप है वो लेकर आ रही है और उसके अंदर आपके आयुष्मान कार्ड बनाए जाएंगे। तो वो कार्ड आपको कैसे बनवाना है पूरी जानकारी आपको देंगे, लास्ट तक देखते रहिएगा। गहलोत सरकार में प्रारंभ की गई चिरंजीवी स्वास्थ्य योजना को फिलहाल बंद तो नहीं किया जाएगा, लेकिन अब राजस्थान के अंदर नई योजना के जरिए इलाज शुरू किया जाएगा। यानी दोस्तों आपको अगर अब इलाज करवाना होगा किसी का भी सदस्य का या खुद का चिरंजीवी के तहत, तो आपको चिरंजीवी योजना के तहत आपके आपका जो इलाज है वो नहीं होगा। आपका जो अस्पतालों में इलाज होगा वो अब जो है सरकार की नई योजना प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना के तहत ही किया जाएगा। तो इस हिसाब से दोस्तों चिरंजीवी योजना को बंद किए बिना ही ये योजना अपने आप ही बंद मानी जाएगी। चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के विकल्प के तौर पर आयुष्मान भारत योजना के कार्ड बनाने का काम शुरू हो गया है। आयुष्मान भारत स्वास्थ्य योजना को लेकर तेजी से काम किए जाने का निर्देश दिया गया है। सभी सीएमओ को 100% लक्ष्य पूरा करने का निर्देश दिया गया है। 100% लक्ष्य हासिल नहीं करने वाले जिला मुख्य स्वास्थ्य अधिकारियों के खिलाफ सरकार कार्रवाई करेगी। राज्य सरकार की ओर से चिकित्सा अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए गए हैं कि आयुष्मान योजना के लाभार्थियों की संख्या को बढ़ाया जाए। यानी दोस्तों अगर आपके पास पहले आयुष्मान कार्ड योजना में आप नहीं जुड़े हुए थे तो अब आप अपना नाम जुड़वा सकते हैं। आपको जो है आयुष्मान भारत योजना के तहत 5 लाख रुपए से लेकर के 25 लाख रुपए तक का जो फायदा है वो दिया जा रहा है। चिकित्सा अधिकारियों ने काम शुरू कर दिया है। वर्तमान में राजस्थान में आयुष्मान योजना के तहत छियासठ लाख चौंतीस हजार लाभार्थी जो है वो जुड़े हुए हैं। और अब जो नया नियम लागू किया गया है दोस्तों, उसके तहत जो नए नाम हैं वो भी जोड़े जाएंगे। जी हाँ, अब तेज़ी से इसकी जो संख्या है वो बढ़ाने का आदेश सरकार की तरफ से जारी किया गया है।
और दोस्तों, इसके साथ ही जिन लोगों के पास पेंशन जिनको मिलती है, उनकी पेंशन को लेकर भी बड़ा फैसला लिया जा रहा है। आप जो है अपना नया रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। पेंशन योजना के लिए जो नए रजिस्ट्रेशन है वो सरकार की तरफ से खोल दिए गए हैं। इसके साथ ही दोस्तों, राजस्थान वृद्धावस्था पेंशन योजना के तहत भी बड़ा फैसला किया गया है। राजस्थान वृद्धावस्था पेंशन योजना का नया फॉर्म जो है वो अब शुरू हो रहा है, तो उसके अंदर आप अपना अप्लाई कर सकते हैं। वहीं दोस्तों बात करें अगर राजस्थान के अंदर 100 यूनिट तक जो बिजली फ्री का ऐलान किया गया था, कांग्रेस सरकार जो दे रही थी, उस योजना को भी अभी बंद नहीं किया जा सकेगा। वो योजना राजस्थान में जारी रहेगी, तो इसके लिए आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। वो योजना जो है आगे भी जारी रहेगी। इसके साथ ही दोस्तों सरकार की तरफ से जो है दसवीं कक्षा में बच्ची पढ़ने वाली बच्चियों को और जो बारहवीं बच्चियां पढ़ती हैं जिनके ज़्यादा अंक आएंगे उनको जो है सरकार की तरफ से स्कूटी योजना भी शुरू की जा रही है। और इसके साथ ही दोस्तों अब दोबारा से साइकिल वितरण योजना को भी राजस्थान में शुरू किया जाएगा। यानी सरकार पहले जो साइकिल वितरण करती थी वो गहलोत सरकार ने बंद कर दिया था, उसे अब राजस्थान की जो नई सरकार है वो दोबारा से करने जा रही है। जी हाँ, राजस्थान के अंदर जो है साइकिल वितरण का काम भी दोबारा से शुरू किया जा रहा है। तो कई सारे जो नए नियम हैं दोस्तों वो राजस्थान के अंदर सरकार लागू कर रही है, जिसका फ़ायदा राजस्थान की आम जनता को पहुंचाया जाएगा। और राजस्थान के अलग-अलग ज़िलों में कैंप लगा करके जो है इन योजनाओं को लॉन्च करने का जो काम है वो भी सरकार ने शुरू कर दिया है। तो दोस्तों आप भारत राजस्थान के कौन से ज़िले से रहते हैं, आप हमें अपने ज़िले का नाम लिख के कमेंट करिएगा, ताकि आपके ज़िले की जो जानकारी है वो हम आप तक सबसे पहले पहुंचा सकें दोस्तों। और आप हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दें, ताकि उन तक भी जानकारी जो है सबसे पहले पहुंच सके। तो पल पल के अपडेट हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते रहेंगे। आप सभी दोस्त इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आपको इनमें से कौन सी योजना का फ़ायदा मिलता है आप हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा। हर महत्वपूर्ण जानकारी हमारे चैनल से आपको जो है सबसे पहले हम पहुंचाते रहते हैं। आप सभी का बेहद धन्यवाद।